नमस्कार, स्वागत है आप सभी का eye india पर। मैं हूं निशांत गुप्ता। आज एक खबर से आपको रूबरू कराते हैं, जहां एक भाषण देकर सांसदी गंवाने का राहुल गांधी वाला मामला फिलहाल निपटा है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर राहुल गांधी की संसद सदस्यता अस्थायी तौर पर ही सही पर बहाल हो गई। दूसरी तरफ उनकी बहन और कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी के एक ट्वीट ने राजनीति का पारा हाई कर दिया। बात इतनी बड़ी है कि इसे लेकर प्रियंका गांधी और कुछ अन्य कांग्रेसी नेताओं पर विभिन्न धाराओं के तहत 41 जिलों में अलग-अलग प्राथमिकी दर्ज कराई गई। यह मामला मध्य प्रदेश से जुड़ा हुआ है, जहां कुछ ही समय बाद विधानसभा चुनाव होने हैं। चुनाव के चलते राज्य की सियासत वैसे ही सरगर्म चल रही थी। इस ट्वीट ने मानो राजनीति में उबाल ला दिया। आइए सबसे पहले बताते हैं कि प्रियंका गांधी ने अपने ट्वीट में क्या आरोप लगाया था। दरअसल प्रियंका गांधी ने ट्वीट करते हुए आरोप लगाया था कि मध्य प्रदेश में ठेकेदारों के संघ ने हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को पत्र लिखकर शिकायत की है कि प्रदेश में 50% कमीशन देने पर ही भुगतान मिलता है। कर्नाटक में भ्रष्ट बीजेपी सरकार 40% कमीशन की वसूली करती थी। मध्य प्रदेश में बीजेपी भ्रष्टाचार का अपना ही रिकॉर्ड तोड़कर आगे निकल गई है। कर्नाटक की जनता ने 40% कमीशन वाली सरकार को बाहर किया। अब मध्य प्रदेश की जनता 50% कमीशन वाली भाजपा सरकार को सत्ता से हटाएगी। प्रियंका गांधी का यह ट्वीट सामने आते ही भाजपा का विधि प्रकोष्ठ आगे आ गया, जिसके बाद विधि प्रकोष्ठ की ओर से 41 जिलों में प्राथमिकी दर्ज कराई गई। इसमें पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ सहित कुछ अन्य कांग्रेसी नेताओं के नाम भी शामिल हैं। भोपाल, इंदौर और ग्वालियर समेत 41 जिलों में दर्ज कराई गई इस एफआईआर में आरोप लगाया गया कि कुछ कांग्रेस नेता सोशल media पर गलत सूचनाएं डाल रहे हैं और इससे उनकी पार्टी भाजपा के नेताओं की छवि खराब हो रही है।
बीएस एजुकेशनल महाविद्यालय लखनऊ विश्वविद्यालय से संबद्ध छात्र छात्राओं के लिए उत्कृष्ट शिक्षण संस्थान। बीए, एमए, बीकॉम, एमबीए व अन्य कोर्सेज के लिए आज ही संपर्क करें। खैराबाद, बिस्वा रोड, पकरिया, सीतापुर। सत्र 2023-24 के लिए प्रवेश प्रारंभ। खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए eye india.